नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड Dharma Sanmarg. हमारे घर में जो रसोई होता है वो पूरे परिवार का केंद्र भी होता है और यहाँ पर माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। ऐसा माना जाता है इसी रसोई में खाना जो बनता है वो आपको स्वास्थ्य, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रखता है और आपका मन मस्तिष्क भी मजबूत रहता, रखता है। तो इस रसोई के बारे में कुछ खास बातें, आखिर कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके जीवन में परेशानी लाती है, चलिए जानेंगे विस्तार से। हर इंसान जीवन में मेहनत करता है कि दो पैसे आए, लाइफ अच्छे से जी सके, अच्छा खाना खाएँ, अच्छा पहने, एक सुकून भरा चैन की नींद सो पाए। अब आज हम आपको बताएंगे आपके kitchen_vastu के अनुसार क्या करें ऐसा कुछ बदलाव कि जीवन जीना सरल हो जाए। आपके रसोई में छिपा है आपके भाग्य की चाबी। सबसे पहली बात तो आपके रसोई में जो आपके, अ, किचन में बर्तन होते हैं ना, उसका ध्यान रखना चाहिए। पहली बात तो एल्यूमिनियम के बर्तन में बिल्कुल भी खाना मत बनाइए, ना ही खाइए, क्योंकि ये वैज्ञानिक तौर पर ये, अ, अभी सत्य हो चुका है कि एल्यूमिनियम के बर्तन में खाना बनाने से और खाने से स्वास्थ्य में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। ये आप जितना बचा नहीं रहे होंगे उससे ज़्यादा आपके स्वास्थ्य में हानि होगी और खर्चे डबल होंगे। अगर है तो उसका मोह माया त्याग कर उसको हटा दें, ये आपको अस्वस्थ कर देगा। दूसरी बात, अगर कोई भी बर्तन, अभी होता क्या है, बर्तन के किनारे फट जाते हैं, ग्लास है, कटोरी है, थाली है, अब मोहवश लोग उसको फेंकते नहीं हैं। तो ऐसे बर्तन को, जो बर्तन में थोड़ा सा भी फट गया है या बर्तन ख़राब हो गया है, उसको हटा दे। अब कई बार होता है कप सेट बहुत अच्छा है, हैंडल टूट गया है, फिर भी लोग रखे हुए हैं। ऐसी चीज़ों को ना तो रखिए ना ही व्यवहार कीजिए, क्योंकि ये पूरी तरह से आपके भाग्य से जुड़ा होता है। तो इन चीज़ों को आप जितना जल्दी हो घर से बाहर कर दें। कई बार इलेक्ट्रॉनिक सामान भी कुछ ऐसे होते हैं जो ख़राब हो चुके हैं और उसको भी फिर भी आप रखे हैं, या तो तुरंत ठीक करवाइए। आपके किचन में जो भी है, ओवन है या फिर आपका, अ, वाटर फ़िल्टर है, या हो सकता है आपका फ्रिज वगैरह भी आपके किचन में हो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर सच में ख़राब है तो उसे चेंज कराएं, क्योंकि ये आपके घर में बरकत नहीं होने देगा। बिजली के उपकरण ख़राब होने से, पड़े रहने से आपका राहु गड़बड़ हो जाता है, और जब राहु गड़बड़ होता है तो बच्चों के करियर पर और आपके जो धन की परेशानी है उस पर सीधे तौर पर अपना असर डाल देता है। तो या तो ठीक करवाइए या फिर घर से बाहर का रास्ता दिखाइए, स्टोर करके मत रखिएगा।
हमारा वास्तु कहता है कि घर की महिलाओं को बिना नहाए कभी भी किचन में नहीं जाना चाहिए। अब अगर मान लेते हैं सुबह सुबह उठना है, बच्चों को तैयार करके स्कूल भेजना है, आपके घर में बहुत सारे मेंबर होंगे, ऑफिस जाते होंगे, व्यवसाय स्थल पर जाते होंगे, तो ऐसे में क्या होता है, आपके पास टाइम नहीं होता, तो आप किचन में आ जाती हैं, कोई बात नहीं, लेकिन एक बात का हमेशा ही ध्यान रखें कि किचन को रात के समय ही व्यवस्थित कर लें। रात में सोने के पहले जब आप जूठे बर्तन को धोकर हटा लेंगी, किचन को साफ कर लेंगी, तो सुबह भी आपको आसानी होगा। दस मिनट आपको रात में भले ज़्यादा लग जाए, लेकिन सुबह का एक घंटा बचेगा, क्योंकि सुबह तक में बर्तन सूख चुके होते हैं, पानी ज़रूरत से ज़्यादा वेस्ट होते हैं। तो ये सभी चीज़ें कोशिश करें कि रात में ही निपटा लें। ऐसा करने से एक तो रात में जो हमारे एक प्रचलन है, कहते हैं माँ लक्ष्मी रात में ही घूमती हैं, तो यकीनन आपके घर में जूठा बर्तन रहेगा तो नकारात्मक ऊर्जा भी बढ़ेगी। और जूठा बर्तन अगर आप धो देते हैं, अगर मान लेते हैं आपके घर में सुबह मेड आती है, तो कम से कम पानी से धोकर रखें। बर्तनों में जूठा पड़ा हुआ है या आप खाना खाकर थाली में हाथ धो रहे हैं, ये सभी चीज़ें, ये सिस्टम हटाएं। ये चीज़ें भी आपके घर की कलह कलेश वाले वातावरण को बढ़ाता है, जीवन में परेशानी ले आता है। कई बार ऐसा करने से स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी आती है, इसलिए कुछ बातों का ध्यान जरूर रखिए। वास्तु में किचन और आपका टॉयलेट यानी बाथरूम आमने सामने नहीं होना चाहिए, एक सीध में जिसको कहते हैं। अगर मान लेते हैं अब ऐसा है, आप चेंज नहीं कर पा रहे हैं, तब क्या करेंगे? तब अपने बाथरूम में भी पर्दा डालें और किचन में भी डाल दें। इस तरह से आप बहुत हद तक उसके निगेटिव प्रभाव को बचा पाएंगे। और हमेशा ये ध्यान रखें कि घर के अंदर माहौल एकदम से पॉजिटिव बनाए रखें। छोटी छोटी बातों में चिल्लाना, झगड़े लड़ाई करना, ये सभी चीज़ें आपके जीवन में धन की परेशानी भी बढ़ाता है और सुख चैन कहीं ना कहीं खो ही जाता है। तो इन चीज़ों को इग्नोर करें, क्योंकि ये चीज़ें आपके किचन से भी जुड़ी है, आपके भाग्य से भी जुड़ा है। अगर सच में चाहते हैं कि बरकत हो, परेशानी ना हो, तो घर का वातावरण सकारात्मक बनाए रखिए। कभी भी घर के मुख्य दरवाजे के सामने किचन नहीं बनाइए। कई बार क्या होता है, घर से बाहर से ही आप अंदर आ रहे हैं, आपका किचन दिख रहा है, किचन में लोग क्या काम कर रहे हैं, लोग इस, इस, इस तरीके से बनाते हैं कि किचन में खाना बनाते बनाते ये देख लें कि कौन आ जा रहा है। ये गलत है, ये वास्तु दोष पैदा करता है, इसलिए ऐसा किचन मत बनवाइए। अगर है तो पर्दे के थ्रू उसको थोड़ा सा कवर करके रखिए, क्योंकि मेन गेट के सामने या सामने से किचन का दिखना बहुत बड़ा वास्तु दोष पैदा करता है।
और सबसे अहम बात, जब भी आप अपने किचन में दूध उबलने के लिए चढ़ाती हैं, तब हमेशा धीमी आंच पर रखकर ही पकाइए, क्योंकि दूध उबलने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तो दूध ऊपर आना, उफन कर गिर जाना, ये सभी चीज़ें पैसों में कमी लाता है। घर के लोग बीमार भी रहते हैं। तो जब भी दूध को उबालिए, आप उसे सीधे ना उबाल कर पहले उसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर डालिए, क्योंकि सिर्फ दूध नहीं उबालना चाहिए, उसमें थोड़ा सा पानी आप डाल दें, फिर उबालें। और उबालने के बाद तुरंत मत ढकिए, बल्कि थोड़ा सा खुला छोड़ें या किसी छलनी से ढक दें, ताकि इसमें कुछ गिरे ना। अब कई बार क्या है, लोग किचन में स्लैब ढलवाते हैं, यानी कि रोटियां बनाने के लिए चकला का सहारा नहीं लेती। लकड़ी का चकला होता है जिस पर आप रोटियां बेलती हैं। कई बार महिलाएं डायरेक्ट प्लेट पर ही रोटियां बनाती हैं, तो ऐसा माना जाता है इससे धन भी कम होता है और बीमारियां भी बढ़ती हैं। इसलिए आप अगर चाहते हैं स्वस्थ रहें और जीवन में धन भी आए, तो हमेशा ही रोटियां चकले पर ही बनाइए, वो भी लकड़ी का। ये सबसे अच्छा माना जाता है। खाना बनाने के बाद किचन को साफ़ ज़रूर करें और गैस को कभी भी गंदा ना रखें। खाना बनाने के साथ ही आप तुरंत अपने घर के जो गैस हैं उनको साफ़ करें, स्टोव को, नहीं तो जीवन में दरिद्रता परेशान करती है। बहुत बार लोग किचन में सजावट की तस्वीर लगाते हैं। अगर आपको लगाना है तो आप भगवान श्री कृष्ण का मक्खन खाते हुए कोई तस्वीर पोस्टर लगा सकते हैं। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जाएं आती है। और जो आपके किचन का नमक होता है, हमेशा ही नमक को कांच के बरनी में रखें और उसमें दो चार लौंग डालकर ही रखिए। ऐसा करने से भी आपका नमक सुरक्षित रहेगा और आपके यहाँ बरकत होगा, आप लोग स्वस्थ रहेंगे। कभी भी आप रोटी बनाने के बाद तवे को अवन के नीचे ना रखें, ना ही खुले में रखें। जूठा में भी तवे को नहीं निकालना चाहिए। इन बातों का ध्यान रखें।